नए भारत की नई उर्जा का महत्वपुण केंद्र बनाने की तरफ आज एक और पड़ावपार करने के मैं हम सफल हुए है थोड़ी देर पहले ही एक ऐसे इंजीन को हरी जंडी दिखाने का आउसर मुझे मिला है जो पहले डीजल से चलता था अब वही इंजन बिजली से चला करेगा यही नहीं नए इंजन की ताकत भी दो पुराने डीजल एंजीनों की ताकत से भी जादा होगी मतलब डबल हो जाएगी और यह काम डीजल डबल्यू में पहली बार हुआ है और भारत ही नहीं पूरी दुनिया में भी ऐसा प्रवोग पहले कभी नहीं हुआ है मेक इन इंडिया के तहट किये गए इस काम ने एक बार फिर दुनिया में भारतिय वज्ञानिक और इंजिनियरिंग छमता का लोहा मनवाया है इस प्रयोग के सफल हो जाने के बार भारतिय रेलवे को और ससक्त बनाने शमता और रप्तार बढ़ाने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी इस बड़ी उपलब्दी के लिए मैं डिजाइन से लेकर के मैनुफेक्टरिंग तक से जुड़ी हर व्यक्ति पूरी टीम के सभी लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और ये महत्व पूर्ण काम मेरी काशी की धर्ती पर हुआ है आपके बीच में हुआ है साथियों भारतिय रेल की सुरत और सीरत बदलने वाले अनेक कदम बीते साड़े चार वर्ष में उठाए गए दिल्ली से काशी के बीच चल रही देश में बनी पहली सेमी हाइस्पीड ट्रेन बंदे भारत एक्प्रेस इसका एक और बहुत बड़ा उदाहरन है इस ट्रेन को लेकर अनेक चिठिया मेरे पास आई देश्टे लोगों में एक उच्छा है गवरव का भाव है कि इतने दसकों बाद ही सही भारत को एक बिश्वस तरिया ट्रेन मिली है सब्सक्राइब आच चैनल और प्रेस्ट बेल आइकन फोर मोर अपडेट्स